कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम Health Mantra में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। अपने इस खास कार्यक्रम में हम बात करते हैं विशेषज्ञों से अलग अलग बीमारियों पर और जानते हैं बीमारियों के इलाज और उपाय के बारे में। और आज हम बात करेंगे कोविड-19 पर, जिसे आम भाषा में कोरोना कहते हैं। पूरी दुनिया ने इसका प्रकोप देखा है, लेकिन अगर बात करी जाए वायरस और इसके वेरिएंट्स के बारे में तो इसके बारे में भी जानना बहुत जरूरी है। और कोरोना पर पूरी जानकारी देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर GK Trivedi ji, जो कि एक्स सीनियर साइंटिस्ट हैं बीरबल साहनी इंस्टीट्यूट लखनऊ से। सर, हमारे खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। तो सबसे पहला सवाल कि कोरोना को कोविड-19 ही क्यों कहते हैं?
कोविड-19 इसलिए कहते हैं क्योंकि ये इन्फेक्शन साल 2019 में आया और वो साल ऐसा था जब उस समय इस टाइप के वायरस की पहली बार रिपोर्टिंग हुई थी, इसलिए उसको कोविड-19 कहते हैं।
जी जी, अगर बात करें वायरस की तो जो कोरोना है वो भी एक वायरस है। तो सबसे पहले हम वायरस को समझना चाहेंगे कि वायरस किस तरह का होता है, उसकी प्रकृति और प्रकार कैसे होते हैं।
वायरस तो एक लिविंग मीडियम में तो वो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह बिहेव करता है, लेकिन जब ये आउटसाइड लिविंग मीडियम में आ जाता है तो ये एक वैसे ही हो जाता है जैसे ये लकड़ी है या पत्थर है। तब ये इसकी जो लिविंग मीडियम के बाहर जो इसकी लाइफ है at the very most about 15 से 20 मिनट तक रहती है। उसके बाद ये मर जाता है, या मरने के बाद जब मर जाता है इसके माने इनइफेक्टिव हो जाता है, तब उसकी कोई भी वैल्यू नहीं रह जाती।
जी जी, लेकिन अगर इंसान की बॉडी में ये वायरस चला जाता है तो कितना खतरनाक होता है?
अब वायरस तो वैसे तो इसका इफेक्ट ख़राब ही होता है। जैसे बैक्टीरिया है, कुछ बैक्टीरिया तो कुछ हेल्पफुल भी होती हैं, लेकिन ये तो निगेटिव ही होता है।
जी
इसका हर मतलब जब ये किसी भी ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर उसके बॉडी में एंटर करेगा या टिश्यू में एंटर करेगा तो वो जो है ख़राब ही असर देगा, बीमारी दे देगा।
जी जी, अगर बात करी जाए कोविड-19 की तो जैसे कि कहा जा रहा था कि ये चाइना से आया है, यानी कि चाइना में बनाने की भी बात कही जा रही थी। कुछ लोग कह रहे थे कि ये लैब में बनाया गया है। तो आपने इसके ऊपर रिसर्च करी, आपको क्या लगता है कि ये नेचुरल है या फिर इसे बनाया गया है?
देखिए, चाइना से तो आया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जैसे कि बहुत से रिसर्च जर्नल्स में भी ये पब्लिश हुआ है कि जो फर्स्ट रिपोर्ट है वो चाइना से, वुहान का एक ज़िला है वहाँ पे या प्रांत है, वहाँ से आया है ये।
जी।
और जहाँ तक उसकी बात है नेचुरल है कि आर्टिफिशियल, तो ज़्यादातर जो रिसर्च जर्नल्स में रिपोर्टिंग है वो उसमें यही रिपोर्टिंग है कि ये आर्टिफिशियल है।
जी।
आर्टिफिशियल क्यों है? क्योंकि ये पूरे संसार में एक समय में ही सब जगह ये पाया गया।
जी।
जो नेचुरल होता है वो इस तरीके से नहीं होता है कि वो जैसे आज इंडिया में है तो मालूम पड़ा 10 दिन बाद पाकिस्तान में आ गया या श्रीलंका चला गया, लेकिन जब आर्टिफिशियल में है इसमें एक साथ सब जगह फैल गया, तो ये इंडिकेट करता है कि ये जो है आर्टिफिशियल है और कहीं से ये बना है या बनाया गया है।
जी। अगर वेरिएंट्स की बात करें कोविड-19 के, तो अभी तक कितने वेरिएंट्स देखने को मिले हैं कोविड के?
देखिए, कोविड-19 जो है वैसे तो सभी कोविड हैं, लेकिन ये जो है कोविड-19 जैसे हमने आपको शुरू में बताया, क्योंकि सन 2019 में पहली बार इस टाइप के वायरस को बताया गया तो इसलिए इसको कोविड-19 कह दिया।
जी। जी।
अब कोविड-19 का पहला वेरिएंट है वो है ओमिक्रॉन। ओमिक्रॉन सबसे पहले साउथ अफ्रीका में रिपोर्ट किया गया। अब इसके सब वेरिएंट्स हैं जैसे कि B.1, B.2, B.3, B.4, B.5 अभी, और इसके अलावा एक XE variant भी निकल के आया जो कि यूके में रिपोर्ट हुआ अभी रिसेंटली।
जी। जी।
और ये जो जितने B1 type के जो हमने बताया, इसके भी अब सब वेरिएंट्स आ गए, जैसे कि B1 B2.12.1, B.12.2.2।
जी। जी।
तो ये भी इसकी ये सब लीनेजेस हैं ये ओमिक्रॉन के सब वेरिएंट्स के।
जी।
और इसमें जो सबसे आज की तारीख में जो सबसे खतरनाक या विरुलेंट है, जो सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन कर रहा है, वो है B.2.12.1।
जी। तो अगर बात करी जाए सबसे पहले वेरिएंट की, तो जब सबसे पहला वेरिएंट पूरी दुनिया में आया तो वो सबसे ज़्यादा संक्रामक था, यानी कि लोगों में बहुत तेज़ी से फैल रहा था। दूसरा वेरिएंट आया डेल्टा वेरिएंट, तो उसमें जो मॉर्टेलिटी थी वो बहुत ज़्यादा थी। उसके पीछे की वजह क्या है?
देखिए, जो सबसे पहला जो वेरिएंट आया था B.1 या ओमिक्रॉन, तो ओमिक्रॉन के पहले तो उसके बारे में लोगों को मालूम नहीं था कि ओमिक्रॉन है क्या और कैसे इन्फेक्शन, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं।
जी।
लेकिन उसके बावजूद भी उसका जो इन्फेक्शन था वो उतना खतरनाक नहीं खतरनाक था नहीं था, उसकी वजह से मॉर्टेलिटी रेट बहुत कम था।
जी।
लेकिन जो दूसरा जो उसका सब वेरिएंट आया, जो अभी हमने आपको बताया B2.12.1 और B2.12.2, ये ज़्यादा विरुलेंट हैं और ख़ासतौर से इससे पहले वाला जो B.2.12.1 सबसे ज़्यादा विरुलेंट है।
जी। जी।
इसमें जो है डेल्टा वेरिएंट टाइप की म्यूटेशन है और इसकी वजह से मॉर्टेलिटी रेट बहुत ज़्यादा है। ये सबसे ज़्यादा लंग्स में जो है आपको अटैक करता है और लंग्स में क्योंकि ये एक हम लोगों का प्यूरिफाइंग सेंटर है, यहाँ पे ऑक्सीजन जो है प्यूरिफाई करके पूरी बॉडी में जाती है, तो सबसे ज़्यादा अटैक यहीं पे होता है।
जी।
तो यहाँ पे ऑक्सीजन का बनना या उसका साफ़ होना कम हो जाता है, इसलिए लोगों की अल्टीमेटली डेथ हो जाती है ऑक्सीजन की कमी की वजह से।
तो मॉर्टेलिटी रेट की हमने बात कर ली, लेकिन जो इसके प्रकार थे कोविड-19 के, क्योंकि जो सिम्टम्स थे पहले उसमें टेस्ट में चेंजेस आता था, स्मेल नहीं आती थी, लेकिन धीरे धीरे इसमें भी बदलाव हुआ है। इसके पीछे की क्या वजह है? जिस तरह से म्यूटेशन हुआ है, क्या यही वजह है कि जो इसके सिम्टम्स है उसमें भी चेंजेस आए हैं?
जी हाँ, ये कारण हो सकता है, क्योंकि जब म्यूटेशन होता है तो उसके बाद जो वायरस की अंदर की संरचना है वो बदल जाती है और जब संरचना बदल जाती है तो उसका जो प्रोग्रामिंग के लिए वो बदल जाती है, तो उसका इफेक्ट जो है वो दूसरा हो जाता है और उसका जो जिस ऑर्गन में अटैक करता है तो वहाँ के उस ऑर्गन के अटैक होने पे जो समस्याएं आती हैं वो फिर सामने प्रकट होती हैं।
जी, अगर बात करी जाए तो कोविड ने बॉडी के कौन कौन से ऑर्गन्स पे सबसे ज्यादा असर डाला है?
देखिए, गला है, नाक है और आपका मुंह तो है ही है और लंग्स हैं।
जी।
कुछ लोगों को किडनी में भी प्रॉब्लम हुई है, कुछ लोगों को हार्ट में भी प्रॉब्लम हुई, कुछ लोगों को लंग्स में भी प्रॉब्लम, लंग्स में तो हुई ही हुई है, लीवर में भी प्रॉब्लम हुई। तो एज अ होल ज़्यादातर बॉडी को अफेक्ट करता है, ब्लड में आ जाता है तो ब्लड तो पूरे बॉडी में ही होता है।
जी, अगर मौजूदा वक्त के वेरिएंट की बात करी जाए कोविड के, तो इस वक्त जो वेरिएंट देखने को मिल रहा है, एक बार फिर से कहा जा रहा है कि चौथी लहर की शुरुआत मानी जा रही है, तो क्या ये सही है कि चौथी लहर की शुरुआत है? क्योंकि एक बार फिर से कोविड के मामले बढ़ने लगे हैं। मौजूदा वक्त में जो वेरिएंट है उसके बारे में भी जानकारी चाहेंगे।
अच्छा, जैसे आप समझती हैं चौथी लहर आ गई है, मैं आपसे पूछता हूँ, आपको लगता है चौथी लहर आ गई?
ऐसा कहा जा रहा है क्योंकि एक बार फिर से मामले कम हुए और एक बार फिर से बढ़ने लगे हैं, तो अगर लापरवाही करी जाएगी, इसकी रोकथाम नहीं करी जाएगी, तो हो सकता है चौथी लहर देखने को मिले। इसीलिए कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं ये चौथी लहर की शुरुआत है। तो वेरिएंट के बारे में जानकारी चाहेंगे।
जी, तो ऐसा है कि आप कह भी सकती हैं ये चौथी लहर है, इसलिए क्योंकि ये जो B.4 और B.5 ये और XE variant जो है वायरस का अभी रिसेंटली रिपोर्ट किया गया है।
जी।
ये B.4 अभी न्यूजीलैंड में रिसेंटली रिपोर्ट किया गया है 26 अप्रैल को और 1 मई को।
जी।
ये पहला केस है B.4 का और ये जो पेशेंट है ये साउथ अफ्रीका से आया था और न्यूजीलैंड पहुंचा, तो वहाँ जब उसका टेस्ट हुआ तो उसमें B.4 का वेरिएंट पाया गया। एक तो ये बात हो गई।
जी
दूसरा B.4 और B.5 जो है अभी यूएस में और यूरोप में और साउथ अफ्रीका में भी रिपोर्ट किए गए हैं, लेकिन इनकी जो मॉर्टेलिटी रेट है बड़ी पुअर है और अभी इनकी जो प्रेजेंस भी है बड़ी बहुत ही पुअर, उसके लिए बड़ी मिनिस्क्यूल, बड़ी बहुत ज़्यादा छोटे उसमें दिखाई पड़ी, बहुत ज़्यादा उसका प्रभाव नहीं पड़ा है पूरी जनता के ऊपर।
जी, अगर बात करें कि इसकी कितना खतरनाक हो सकता है कोविड, तो पहली लहर में हमने देखा कि जो अन्य बीमारी से ग्रसित लोग थे उनके ऊपर असर डाला, दूसरी लहर में हर वर्ग पे असर डाला, तीसरी लहर में बोला जा रहा था कि बच्चों के लिए खतरनाक साबित होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बहुत नॉर्मली ही थर्ड वेव निकल गई। लेकिन चौथी लहर में बच्चे सबसे ज्यादा संक्रमित हो रहे हैं, तो चौथी लहर बच्चों के लिए कितनी खतरनाक है?
देखिए, ऐसा नहीं है कि इन बच्चे संक्रमित हो रहे हैं, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि ये वेरिएंट जो अभी हमने आपको बताया B.4 और B.5, ये इनकी इसने ओवरकम कर लिया है वैक्सीन की इम्यूनिटी को और जो लोगों के इन्फेक्शन जो पहले होते उसकी इम्यूनिटी को।
जी
लेकिन इसका जो मॉर्टेलिटी रेट है वो अभी बहुत ही पुअर है, कोई अभी डेथ इनके वेरिएंट्स की नहीं रिपोर्ट करी गई कहीं पे भी दुनिया में।
जी, सिर्फ इन्फेक्टेड हो रहे हैं लोग, लेकिन इन्फेक्टेड हो रहे हैं, क्या ये नए वेरिएंट की वजह से हो रहे हैं?
इन्फेक्शन हो रहा है।
क्योंकि पहले के वेरिएंट्स में बच्चों में इन्फेक्शन बहुत कम देखा गया था, इस बार बच्चों में इन्फेक्शन देखा जा रहा है। ऐसा माना जाता है बच्चों की जो इम्यूनिटी है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है, बच्चों की इम्यूनिटी अभी भी स्ट्रांग है, लेकिन क्या ये म्यूटेशन का असर है बच्चे जो संक्रमित हो रहे हैं?
हाँ, बच्चे वैसे संक्रमित तो हमने तो अभी तक ऐसा बहुत कम देखने को मिला है, सुना है, पढ़ा है।
क्योंकि अभी तक जितने भी मामले आए हैं स्कूल में भी बच्चे संक्रमित हो रहे हैं, स्कूली बच्चों के संक्रमित होने की खबर आ रही है।
जो तो ये तो हमें तो जो लगता है ये कोविड का नहीं होके बल्कि कोई नॉर्मल जो कॉमन फ्लू या कॉमन कोल्ड टाइप का हो सकता है, क्योंकि अगर ऐसा भी कुछ होता कोविड वाला तो उसके लक्षण बहुत ही घातक होते, और क्योंकि बच्चों में वैक्सीनेशन हुआ नहीं है, और जैसे कि आपको थोड़ा सा अगर पढ़ा हो आपने या ध्यान हो या आपकी फैमिली में या कहीं आपके रिलेटिव्स में सुना हो कि पहले चिकन पॉक्स या स्मॉल पॉक्स हो जाती थी, तो ये भी एक वायरल इन्फेक्शन है, इसमें तो बच्चों पे ही होती है, तो अगर टीके नहीं लगे तो बच्चों में डेथ हो जाती है।
जी। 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 जी।
लेकिन इस तरीके की चीज़ अभी तक सुनने को नहीं मिली कि अगर ये इन्फेक्शन हुआ है तो कोई बच्चे की डेथ हो गई हो।
सर, डेथ तो नहीं हुई है, लेकिन स्कूली बच्चों की जो कोविड रिपोर्ट है वो पॉजिटिव आई है।
देखिए, कोविड तो कॉमन कोल्ड भी कोविड है, it is also Covid, लेकिन उसमें सब वेरिएंट्स हैं।
जी।
वो अभी ये सुनने में नहीं आया कि ये कोविड-19 है कि कोविड का कौन सा सब वेरिएंट है, इस तरीके का कोई नहीं मालूम, लेकिन इन्फेक्शन हुआ ये मालूम बस।
जी। ओके, अगर बात करी जाए वैक्सीन की, तो अभी तक दुनिया में कितनी वैक्सीन मौजूद है और भारत में जिन वैक्सीन का उपयोग हो रहा है उनके बारे में भी जानकारी चाहेंगे।
देखिए, वैक्सीन जो India में रिपोर्ट हुई हैं, मतलब बनाई गई हैं, उनमें से एक भारत बायोटेक है और कोवैक्सीन है, और दोनों बहुत ही इफेक्टिव हैं और ये WHO से इनको मतलब इनकी संस्तुति मिल चुकी है।
जी
और ये भारत ने अपने जितने अपने ज़्यादातर जहाँ जिन देशों को ज़रूरत थी इन दवाओं की, भारत ने इनको वहाँ पहुँचाया और इस पर उन्होंने कोई भी किसी प्रकार का कोई मॉनेटरी गेन हासिल करने की कोई कोशिश नहीं की।
जी, अगर बात करी जाए कोविड के असर की तो क्या ये जानवरों पर भी असर करता है? क्योंकि अगर घर में पेट है तो क्या उनको होके और बाकी उनसे बाकी लोगों तक पहुंच सकता है?
देखिए, वायरल इन्फेक्शन तो प्लांट्स में भी होता है, एनिमल्स में होता है, लेकिन कोविड की मतलब कोविड-19 या इसके सब वेरिएंट्स का कोई अभी तक रिपोर्ट एनिमल्स में नहीं पाई गया।
जी, अगर बचाव की बात करें तो किस तरह से बचाव कर सकते हैं और कौन-कौन सी सावधानी बरतने की जरूरत है?
देखिए, सावधानी की बात है, सबसे पहले तो व्यक्ति विशेष को अपना सबसे पहला ध्यान रखना चाहिए, अपने आप को साफ सुथरा और रखना चाहिए और किसी भी कोई भी चीज़, कोई भी जैसे चाबी हुई या पेंसिल हुई या कोई फॉरेन या चीज़ मुंह में ना डाले और अपने हाथ साफ रखे, हाथ और किसी प्रकार का कोई भी मतलब गंदा पदार्थ अपने मुंह में ना ले जाए, ना किसी दूसरे के मुंह में डालने की कोशिश करे।
जी जी जी, अगर ट्रीटमेंट की बात करें तो डॉक्टर्स उन लोगों को ज़्यादा अच्छे से ट्रीट करते हैं जिन लोगों को पहले से कोई और बीमारी है, उन लोगों के लिए कितना ज़रूरी होता है स्पेशल ट्रीटमेंट?
देखिए, दोनों बीमारियां तो सब मतलब इम्पॉर्टेंट होती हैं या उनको उनका उपचार होना चाहिए, लेकिन अब समझ लीजिए किसी को ब्रेन हैमरेज हो गया या स्ट्रोक आ गया है तो उसको तो इमीडिएट अटेंशन चाहिए, या हार्ट में कोई प्रॉब्लम आ गई या किडनी में प्रॉब्लम आ गई तो उसको तो इमीडिएट रिस्पॉन्स चाहिए।
जी जी जी
तो इस प्रकार की जब केसेस आते हैं तो डॉक्टर देख सकता है उन लोगों को भी या उनको प्रायोरिटी बेसिस पे भी देख सकता है।
जी, अगर मेडिसिन की बात करें तो मेडिसिन कब तक आ सकती है कोविड पे?
देखिए, मेडिसिन की तो पूरी कोशिश हो रही है और हमारे ख्याल से हमने कहीं पढ़ा भी था कि फाइज़र ने शायद एक मेडिसिन अभी लॉन्च की है और अभी वो ट्रायल चल रहा है और अगर ट्रायल सक्सेसफुल हो जाएगा तो उसको मार्केट में लॉन्च कर दिया जाएगा।
जी, बच्चों की वैक्सीन की जो प्रक्रिया है उसके बारे में भी जानकारी चाहेंगे, क्या लगता है कब तक आ सकती है?
अब ये कहना तो मुश्किल है कब तक है कि, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि जब एक बार कोई दवा बुज़ुर्गों के लिए या एडल्ट्स के लिए आ जाएगी तो बच्चों के लिए भी आ जाएगी।
जी, अगर बात करी जाए इस वैक्सीन की तो वैक्सीन अभी बच्चों तक तो पहुंच रही है, जो अंडर 12 है उन तक नहीं पहुंच पा रही है, लेकिन 12 प्लस के लिए तो मौजूद है, तो उनका वैक्सीनेशन हो गया है, अब वो कितना सेफ है कोविड से?
देखिए, वैक्सीनेशन होने से बहुत सेफ्टी है और अभी जैसे हमने आपको बताया कि B.4 और B.5 और ये B.2.12.1, B2.12.2, ये
जी जी
इस समय कम इफेक्टिव हैं क्योंकि लोगों को वैक्सीनेशन हो गया है और वैक्सीनेशन की वजह से इन लोगों को इम्यूनिटी डेवलप हो गई।
जी जी। म्यूटेशन की बात करें तो वैक्सीनेशन भी हो गया है लोगों का, अब उनकी इम्यूनिटी भी हो गई, लेकिन अभी 4 बार म्यूटेट हो चुका है कोविड। आगे भी इसके म्यूटेशन की संभावना है, अगर होगा तो और कितनी बार हो सकता है? क्योंकि एक वायरस की तरह ही है, वायरस कितनी बार लगभग म्यूटेट होता है, कोविड और कितनी बार म्यूटेट हो सकता है?
ये कहना तो बहुत मतलब कहना मुश्किल होगा, लेकिन वायरस और बैक्टीरिया दोनों बहुत म्यूटेट करते हैं।
जी
और वायरस तो ख़ास तौर से, क्योंकि वायरस का जो इसका जो स्ट्रक्चर होता है, जेनेटिक स्ट्रक्चर, वो बैक्टीरिया से भी मतलब सिंपल होता है, और जितना सिंपल होता है उतना ही फास्ट ये वो करता है, रेप्लिकेट करता है, ये डिवाइड करता है।
जी। हम्म।
तो म्यूटेशन तो ऐसा होता है ना कि म्यूटेशन जो होता है जैसे कि वो तुरंत फर्स्ट जनरेशन में उसके लक्षण दिख जाते हैं।
जी
जैसे समझ लीजिए हमारे बाल गिर गए तो जो हमारे वंशज होंगे तो उनके बाल 3, 4, चौथी, पाँचवीं जनरेशन में दिखाई पड़ेंगे। लेकिन जो वायरस है उसमें कोई भी म्यूटेशन हो गया तो वो इमीडिएटली नेक्स्ट जनरेशन में ही दिखाई पड़ेगा।
जी। म्यूटेशन की बात तो हमने कर ली, लेकिन अगर बात करें इसमें बदलाव की कि क्या।
देखिए, आप एक चीज़ हम यहाँ कहना चाहेंगे, म्यूटेशन माने सडन एंड मार्क चेंजेस, मतलब एकदम से और बड़े स्पेसिफिक टाइप के चेंजेस जो होते हैं उनको म्यूटेशन कहते हैं।
जी। हम्म। जी जी।
जी
अब अगर इसके सिम्टम्स में तो बदलाव हो चुका है, म्यूटेशन भी बार बार हो रहा है, तो क्या ये और कमजोर होता जाएगा या एक बार फिर से और स्ट्रांग हो सकता है?
नहीं, देखिए म्यूटेशन मतलब ये कि जो सपोज 2-3 कारणों या कई कारणों की वजह से म्यूटेशन हो सकता है।
हम्म।
पहला कारण ये भी हो सकता है कि जैसे उसको कोई ऐसी कंडीशन हो जो उसके फ़ायदेमंद ना हो तो म्यूटेट कर लेगा, और कुछ वो या एक नेचुरल तरीके से म्यूटेट कर ले।
जी
तो कई प्रकार के कारणों की वजह से हो सकता है। किसी बॉडी में कोई ऐसी समस्या आ जाए वायरस के लिए तो वहाँ भी म्यूटेट कर ले, या ऐसे एनवायरनमेंट में जो लिविंग मीडियम जहाँ पे भी उसको कुछ ऐसी अप्रिय चीज़ें लगें तो घटना हो तो वो म्यूटेट कर ले जो उसके फ़ायदेमंद हो।
जी। तो क्या लगता है, क्या ये कभी खत्म हो पाएगा इंसानों के बीच से?
ये तो बहुत मुश्किल है, लेकिन जब जैसे समझ लीजिए टीबी है, जैसे टाइफाइड है, या कोई भी बीमारी ले लीजिए, स्मॉल पॉक्स है, चिकन पॉक्स है, पोलियो तो खैर इरेडिकेट हो रहा है, तो एक बार डिजीज़ आ गई तो एनवायरनमेंट में रहेगी जी।
जी जी। हम्म। जी।
हम लोगों को उसके साथ अब रहना ही पड़ेगा जी, हम लोगों को उनके साथ रहना ही पड़ेगा, या उसको हम लोग साथ रहना पड़ेगा।
लेकिन क्या ये नॉर्मल फ्लू बन के रह जाएगी क्या ये? जी, यानी कि ये कमजोर हो जाएगी समय के साथ और एक फ्लू के रूप में रहेगी हम लोग के बीच।
<laughs> देखिए ये कहना मुश्किल है, लेकिन हाँ ये ज़रूर है, जैसे अब इसकी वैक्सीन निकल आई, दवा आ रही है, जैसे एड्स है, एड्स की दवा बहुत मुश्किल हो गई थी, लेकिन उसकी दवा निकल आई।
जी जी
तो ऐसा नहीं है कि दवा रिसर्च तो हो ही रही और रिसर्च के साथ साथ चीज़ें को मतलब जो बीमारी है उसको उसका इलाज भी निकल रहा है, लेकिन हर जानवर, जैसे हम ही लोग हैं, जैसे भैया भाई गर्मी लगी तो हमने एसी खोल दिया, तो ये वायरस को भी अगर कोई अप्रिय घटना लगी तो उसने अपने आप को चेंज कर लिया, जिसको म्यूटेशन कहते हैं।
जी। जी। जी, जैसे कि कोविड-19 आर्टिफिशियल वायरस है और इसका अभी तक इलाज नहीं मिल पा रहा है, क्या और भी ऐसे वायरस हैं जिनका अभी तक इलाज नहीं मिल पाया है?
अभी तक तो ऐसा नहीं सुना। अब ये कोविड पहला ऐसा था कि जिसमें कि ये ऐसी सिचुएशन है, क्योंकि आर्टिफिशियल था इसलिए वैक्सीन बनाने में दिक्कत हुई या टाइम लगा, लेकिन वैक्सीन तो बनी गई, अब दवा भी आ रही, तो इसका इलाज तो अब संभव सा हो लग रहा कि हो ही गया करीब करीब।
जी। जी। जी।
लेकिन और वायरस के ज़्यादातर सबके, अब चिकन पॉक्स, अब चिकन पॉक्स में अगर आपके समय रहते अगर आपका वैक्सीनेशन या वो लग जाए तो आप उससे बचे रहेंगे, जैसे ट्रिपल एंटीजन लगता है या पोलियो का लग जाए तो आप बचे रहते हैं।
जी। तो म्यूटेशन ही वजह है क्या जो इसकी दवाई बनने में इतना वक्त लग रहा है?
यस, एक रीज़न हो सकता ही है।
जी।
और लेकिन ये कोविड-19 के सब वेरिएंट्स हैं, ये पहले वाले वेरिएंट्स के मुकाबले इफेक्टिव तो ज़्यादा है, विरुलेंट ज़्यादा है, लेकिन इसलिए नहीं एक्ट कर पा रहे हैं क्योंकि वैक्सीन लग चुकी है।
जी। अच्छे खान-पान और दिनचर्या से हम कैसे कोविड से बच सकते हैं, अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं?
<laughs> देखिए, इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए बहुत सी चीज़ें हैं।
जी।
सबसे पहले तो आदमी को डरना नहीं चाहिए किसी भी चीज़ से। जितना आप निडर रहेंगे उतने ही आपकी बॉडी और इम्यूनिटी स्ट्रांग रहेगी।
जी।
और ऐसा कोई भोजन ना करें, विषाक्त भोजन ना करें जो कि आपकी बॉडी की फिजियोलॉजी को ख़राब करे। जैसे बहुत ज़्यादा कॉफ़ी नहीं ठीक है, सिगरेट नहीं ठीक है, तंबाकू नहीं ठीक है, पान मसाला नहीं ठीक, ये सब चीज़ें ठीक नहीं हैं।
जी। जी।
तो ये जो है सब बॉडी की इम्यूनिटी को कमज़ोर करती हैं। और आप खाना ऐसा खाइए, फ्रेश खाना खाइए और प्रोटीन और विटामिन रिच खाना खाइए, तो ये आपको इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए फ़ायदेमंद होंगी।
जी।
आप एक्सरसाइज करिए, ये भी एक इम्यूनिटी डेवलप करती है।
जी बिल्कुल। आप हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे, क्योंकि कोविड के मामले एक बार फिर से बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में कौन-कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए और मैसेज क्या देना चाहेंगे?
देखिए, <clears throat> हम अपने दर्शकों को यही एडवाइस देंगे कि पहले तो आप क्लीन रहें, अपने चारों तरफ क्लीन रखें चीज़ों को, और जो अपने हाथ हैं और भी कोई फॉरेन चीज़ है उसको अपने मुंह में ना डालें, ना किसी के दूसरे के मुंह में डालें, तो इससे जो है आपका इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत कम रहेंगे। और मास्क जो है उसको पहने, ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। लोग इसको समझते नहीं, लेकिन बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे दर्शकों को तमाम जानकारी देने के लिए। तो आज हमने कोविड के अलग-अलग वेरिएंट्स और उसके म्यूटेशन के बारे में जाना और तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ डॉक्टर GK Trivedi ji जुड़े थे, जिन्होंने हमें पूरी जानकारी दी, साथ ही साथ इसके बचाव के उपाय भी बताए। आज के इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही। अगले एपिसोड में एक और विशेषज्ञ और एक और बीमारी पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।